तो मैं आज आपके लिए फ्रिज क्लीनिंग का वीडियो लेके आई हूँ मैं मेरे फ्रिज को थोड़े डिफरेंट स्टाइल से क्लीन करती हूँ तो मैं कुछ दिनों के लिए बाहर थी तो मेरे फ्रिज का हालत बहुत खराब हो गया था अपने अभी अभी देखा कि कितनी गंदगी हो रखी थी तो देखिए मैं फ्रिज को क्लीन कर रही हूँ तो मैं सबसे पहले एक स्क्रॉबर लेके और फ्रिज के जो वाल्स है उसको प पानी डालके वाश कर लेती हूँ बट अभी मैं अकेले थी और पानी पाइप लाने वाला कोई नहीं था मेरे हस्बन गहर पर नहीं थे इसलिए मैं बकेट में वाटर लेके ग्लास से उसको वाश कर रही थी तो ग्लास से वाश करने के बाद देखिए मैंने एक गीला कपड चीजा से उसको अच्छी तरह वाइप कर दिया है जो वाटर जा अंदर रह गय laissez पाने डालने पर तो इसको सारे racks को बिल्कुल चीज तरह मैं उसको छीन कर अब अच्छी सब दिया है बहुत अच्छी सब कर दिया हैं और मैं इसके जो रैक्स है उन सभी को क्ली अँगी और उसके बाद मैं इसको को अरेंज करूंगी थोड़ा सा ड्राय होने के बाद यह दिखें यह सारा कुछ करना है अभी यह दिखें उसका फ्रिज का सारा समान मैंने इस तरह बाहर निकाल के रखा है अभी सबसे पहले यह प्लैटफॉर्म खाली कर देती हूं किचन का और उसके बाद मैं इसकी क्लीनि में आई होप आपको मेरा यह ब्लॉग पसंद आ रहा होगा और अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब करिएगा और सब्सक्राइब बटन के बागल में जो बैल आइकन है उसको प्रेस करना नहीं भूलिएगा बहुत महनत लगता है यार वीडिय झाल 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 प्रीज टीन करके सब्सक्राइब जोने terminar के इसमेंग की हमारा में 안돼 में जोना घरेर करें टो यह मैं औरो कि बागट साथ कर आदित देंग्यों व्लॉग में पीछे देखा होगा तो फ्रीज की क्लीनिंग हो गई है और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि अभी मेरा फ्रीज किस तरह लग रहा है अरेंजमेंट करने के बाद मैंने ज्यादा कुछ अरेंज नहीं किया है बर जो सामान था उसको क्लीन करके और जो रैक्स अरेंजमेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे तो वो आप मुझे लिखके बताईएगा तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ अभी So guys ये देखे मैंने इधर बास्केट में एपल्स वेगरा रखा है और ये दूद आया था तो मैंने यापर दूद रख दिया है और ये कुछ मिठाई वेगरा थे उपर का रेक खाली है और इधर मैंने नीचे सॉसेज वेगरा रखे हैं ये दूद की मलाई है जिसका हम घी बनाते हैं तो दिखे स्ट्राइट है और साथी कुछ बास्केट में मैंने मिर्च रखी है यहां मेरी बेटी के लिए चॉकलेट वेगरा रखे हुए है यह मैंने नेल पेंट रखा है और यहां सारे मसाले मैंने रख रखे है तो इस तरह करके और निम्बू वाले ये रेक में मैंने यहां निम्बू रख दिया है कुछ मसाले ऑण बोक्स में भी रखे हैं और अगर पशंद आया है तो पलीज लाइकसे on और सबसक्राइब करके जाहिएगा सिस्ट इसरे पहलग मैं यहीं पर इंट करती हूँ, मिलती हूँ मैं आपसे एक何 ब्रेंड न्यू व्लॉग के साथ तब तक के लिए बबाई थैंक्स पो वाचिंग थैंक यू थैंक्स पोर आल यू लव इन सपोर्ट